नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पीछे मैंने आपको पढ़ाया है कि सूर्य से अगर बाकी ग्रह युत हो जाते हैं, सूर्य चंद्रमा एक साथ होते हैं किसी कुंडली में, सूर्य मंगल होता है, सूर्य बुध होता है, तो क्या फल मिलते हैं वो डिपेंड करना। तो, तो द्विग्रह योगाध्याय बोला हुआ है इस मैंने चैप्टर को उसको कि दो ग्रहों का फल कैसा मिलता है। एक कुंडली में किसी घर के अंदर दो ग्रह भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं। तो अभी हम दो को लेके चल रहे हैं कि दो ग्रह हों और कौन से ग्रह हों तो क्या फल प्राप्त होगा। तो आज हम देखेंगे कि चंद्रमा के साथ अगर ग्रह अलग-अलग ग्रह बैठे हों तो क्या फल प्राप्त होता है। तो चंद्रमा से योग करने वाले ग्रह ये वो लगाते हैं। चंद्रमा से मंगल का योग हो, अगर चंद्र मंगल योग भी बोलते हैं उसको, चंद्रमा से मंगल का योग अगर हो जाए तो चंद्र मंगल लक्ष्मी योग भी उसको बोला जाता है। उसमें कहते हैं, शास्त्रों में लिखा हुआ है उसके बारे में कि शुरो रण प्रतापी, शुरो, शुरो मीन्स शूरवीर होता है, रण प्रतापी, रण को मतलब जितने भी युद्ध को जीतने वाला होता है, युद्ध के, युद्ध को प्रेम करने वाला होता है। मल्लो सगे देश, यानी पहलवानी प्रिय होता है और रक्त की उसको पीड़ा हो सकती है, ये उसमें रहता है। अगर चंद्र मंगल किसी कुंडली में एक साथ बैठे हों तो ऐसा जातक जो है बहुत बहादुर होगा, युद्ध में कुशल होगा, पहलवानी प्रिय होगा, लेकिन रक्त की पीड़ा उसको हो सकती है। मिट्टी या चमड़ा या धातु का कार्य करने वाला होगा और प्लानिंग करने वाला बहुत जबरदस्त होगा। मतलब आप सोचिए कि ऐसी प्लानिंग जो नेगेटिव प्लानिंग होती है वो प्लानिंग करने में बिल्कुल निपुण होगा, एक्सपर्ट होगा ऐसे जातक जिनके चंद्रमा और मंगल एक साथ बैठे हों। तो चंद्र मंगल अगर अच्छे घर के अंदर बैठे हों तो ये लक्ष्मी योग भी बनता है, चंद्र मंगल लक्ष्मी योग भी बनता है। इससे धन भी काफी प्राप्त होता है, धन धान्य की वृद्धि होती है, सुख की वृद्धि होती है। उसके साथ साथ जो ये बताया मैंने आपको, ये चीज भी इसके अंदर ली जाती है। उसके बाद आता है चंद्रमा व बुध का योग। अगर चंद्रमा और बुध एक साथ कुंडली में बैठे हों तब क्या होगा? तो कहते हैं काव्य कथा स्थित निपुण सघन स्त्री सम्मत स्वरूपश्च स्मित वदन शशि बुधयोर्ध रमरुचि स्याद विशिष्ट गुण। यानी चंद्रमा व बुध का योग हो तो काव्य कथा स्तर निपुण, मतलब काव्य में बहुत निपुण हो जाता है। काव्य में, कहानी पढ़ने में, काव्य पढ़ने में, कविताओं में ऐसा जातक बहुत निपुण हो जाता है। स्त्री सम्मत स्वरूपश्च, स्त्री का प्रिय बन जाता है और सुंदर होता है।
स्त्री का प्रिय बन जाता है और सुंदर हो, सुंदर होता है और मुस्कुराहट वाले मुख का होता है। उसके मुंह पे हमेशा, उसके चेहरे पे हमेशा एक मुस्कुराहट लगी रहती है। धार्मिक व विशिष्ट गुणों से युक्त होता है ऐसा जातक जिसका चंद्रमा व बुध दोनों कुंडली में साथ बैठे हों। बहुत अच्छा योग है। चंद्रमा व गुरु अगर कुंडली में साथ बैठे हों तब क्या होगा? वो कहते हैं चंद्रमा गुरु योग में, गुरु और चंद्रमा दोनों को आप देखिए, एक चंद्रमा आपका शीतल ग्रह है, एक बहुत ही अच्छा ग्रह है माना जाता है, सॉफ्ट ग्रह माना जाता है। गुरु भी एक शुभ ग्रह नैसर्गिक रूप से माना जाता है। चंद्रमा को भी नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह मानते हैं यदि वो पक्षबली हो तो। दोनों ग्रह शुभ ग्रह हैं और दोनों ग्रहों का योग अगर बन जाता है कुंडली के अंदर तो वो किस तरह का फल देते हैं। तो चंद्रमा और गुरु का योग अगर कुंडली में किसी की है तो वो करेगा स्वबंधु सम्मान कृत धनेश्च, यानी पक्की मित्रता देने वाला बनेगा और धन देने वाला बनेगा। गुरुंदो शुभशील सुरदिजानाम हितो भवेत पुरुषः, ये कहते हैं। और क्या होगा? अपने बंधुओं का सम्मान करने वाला होगा, धनपति होगा, शुभ चरित्र वाला होगा, शुभशील है। शुभशील मीन्स के शुभ चरित्र वाला होगा, देवताओं व ब्राह्मणों का प्रिय होता है, उनका हितकारी होता है। तो चंद्रमा और गुरु के योग में ऐसा जातक पक्की मित्रता वाला, जिससे मित्रता करेगा उससे मित्रता निभाएगा, विनीत दयालु होता है, अपने बंधुओं का सम्मान करने वाला होता है, धनपति होता है, धन उसके पास बहुत अच्छा होता है, शुभ चरित्र वाला होता है और देवताओं में ब्राह्मणों का आदर करने वाला होता है। चंद्रमा और गुरु कुंडली में एक साथ बैठे हों। किसी की कुंडली में चंद्रमा और शुक्र एक साथ बैठे हों, चंद्र क्या है? मन का कारक है, शुक्र क्या है? कामनाओं का कारक है। तो मन और कामनाएं एक साथ आपके आ गई, तो मन और कामनाएं एक साथ जब आ जाती हैं तब क्या होता है? तो चंद्र शुक्र के योग में पहनने सजने संवरने का आदमी बहुत शौकीन हो जाता है, क्योंकि दोनों का अगर हम इनका कारक देखें, चंद्र मन का कारक है, शुक्र कामनाओं का कारक है, तो मन जो है वो सजने संवरने के लिए बहुत लालायित रहता है अगर चंद्र और शुक्र कुंडली में एक साथ हो। काम करने की कला जानने वाला होता है ऐसा व्यक्ति, अपने कुल में बहुत प्यारा होता है, थोड़ा आलसी भी होता है और व्यापार में निपुण होता है। तो चंद्र शुक्र का योग बड़ा अच्छा योग माना जाता है। चंद्र शुक्र के योग में ऐसा व्यक्ति पहनने सजने संवरने का शौकीन, काम करने की कला जानने वाला, अपने कुल में प्यारा, थोड़ा आलसी और व्यापार में निपुण भी होता है। इसके अतिरिक्त अगर चंद्रमा और शनि का योग हो तो क्या होता है?
चंद्रमा और शनि अगर कुंडली में एक साथ बैठे हों किसी की कुंडली में, तब क्या होगा? ऐसे में चंद्रमा क्या है? चंद्रमा मन है, शनि क्या है? दुख है। शनि को वृद्ध भी बोलते हैं। तो चंद्रमा व शनि के योग में वृद्ध स्त्री से संयोग पाने वाला होता है। यानी ऐसे व्यक्ति का, ऐसे व्यक्ति को चाहे हेल्प मिले या चाहे उसका अफेयर्स हो, मतलब अपने से बड़ी उम्र की लड़की के साथ, अपने से बड़े उम्र की लड़की के साथ होता है, चाहे उसके अफेयर्स हो चाहे उसको हेल्प मिले, तो अपने से किसी बड़ी उम्र की लड़की के साथ उसको ये सब चीजें मिलती हैं। हाथी घोड़े पालने वाला होता है चंद्रमा व शनि वाला, ऐसा इंसान हाथी घोड़े पालने वाला होता है। चरित्र रहित होता है, चरित्रवान नहीं रहता, चरित्र की थोड़ी कमी रहती है। जल्दी वश में होने वाला होता है, वश में जल्दी आ जाएगा, कोई भी कुछ भी कहेगा तो उसके वश में आ जाएगा। पराजित होता है, हार मानने वाला होता है, क्योंकि मन है और दुख है, तो मन और दुख जब दोनों साथ मिलेंगे तो ऐसा व्यक्ति हार मानने वाला होगा, पराजित महसूस करेगा अपने आप को हमेशा। तो चंद्रमा व शनि के योग में वृद्ध स्त्री से संयोग पाने वाला, हाथी घोड़े पालने वाला, गजवाश संपालको विगतशील, यानी हाथी घोड़े पालने वाला, वश्यो विधन पुरुष पराजित, चरित्र रहित जल्दी वश में होने वाला, और ऐसा पुरुष धनहीन और पराजित होता है। तो ये था चंद्रमा और शनि का। आशा करता हूं आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग प्रोफेशन की क्लास, रेमेडीज की क्लास और एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग भी इच्छुक हों वो अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।